हेड़ दोस्तों मैं है रिषभ जाड़ जार आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले Zebronix का Zebr Thunder Wireless Headphones के बारे में तो पहले आपको Unboxing वीडियो जो मैं पहले शूट किया था वो दिखा देता हूं उसके बाद मैं अपने experience शेयर करूंगा तो वीडियो को पूरा देखिए अच्छा लगे तो लाइक जरू करना चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकाउन पर दबा दीजिए और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो किजिए जब थंडर यह है मॉडल का नाम इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों तो फीचर्स वाइरलेस ब्लुटूथ ऑक्स माइक्रोस्डी एफम रेडियो कॉल फंक्शन मीडिया वाल्यूम कंट्रोल इस तरफ हमारे रितिक रोशन है ठीक है फिर पीछे सेम यह कलर ब्लू है दोस्तों और कुछ स्पेसिफिकेशन्स है इदर फिर स्पेसिफिकेशन्स प्राइजिंग की बात करें तो 1199 है बट इसस स्पेसिफिकेशन्स में चेक कीजिए अगर आप इंट्रेस्टेशन्स प्राइजिंग चलिए इदर सील है तो वेरी इंपोर्टेंट की सील रहे दोस्तों बाइचांस आपके पास अगर सील खुला वाला आ जाता है तो फिर आप रिटर्न कर दीजिए और अप्लाई फॉर अगर रिप्लेस्मेंट तो इसमें सील था विच जगुड तिंग तो हम निकाल लेते हैं इसको तो इस इस दो प्रोडक्ट इसको साइड में रखकर लेकर हम ठीक है तो निकाल ले हमने इस दे हैटफोन तो इस बोथ वायरलेस आज वेल आज वायर दोस्तों जो मुझे केबल जो आप बेसिकले वायर कनेक्शन कर सकते हैं और इस इस दे हैटफोन निकालने से पहले इस दे चार्जिंग केबल माइक्रो यस्बी टाइप है दोस्तों बट इस प्राइस रेंज में यही मिलता है तो दस फाइन अट लिस केबल दिया है फिर हमारा जो यूजर मैनुवल है एक बात दिखा भी देता हूं आपको कैसा है यूजर मैनुवल तो इस इस ओके वेरी स्मॉल यूजर मैनुवल व अगे राइट विजर मैनुवल चलिया आपको अभी हेडफोन लिखाता हूं तो दिखाता हूं तो देख साकते है जब्राउनिक्स लिखा है ब्लू कलर का है टॉप पैडिंग तो दोस्तों पहले हम पैरिंग करते हैं देखते हैं कि इतना इजी होता है पैरिंग तो यूजर मैनुवल ये क्लियर कट लिखा आपको ये वाला बटन जो है 3-4 सेकंड के लिए प्रेस करके हूल करना पड़ता है तो हम प्रेस करके होल करते हैं 3-4 सेकंड अभी देखे आप इदर बिलिंक कर रहा है तो हम ब्लूटूथ आन करके चेक करते है Bluetooth में दिखाएगा कि नहीं तो नया device Zeb Thunder आप देख सकते इदर Zeb Thunder किदर गया अरे ओहो available devices Zeb Thunder click on it okay pair pair detected 60% battery है दोस्तो तो आप देख सकते है and क्या दिखा रहा है SBC connected battery 60% active ठीक है and आप देख सकते है जो light है वो blue हो जाएगा pairing के बाद तो आपको बता ज़ाएगा its pad तो वो था unboxing अब चलिए experience review के बारे में बात करते है तो पहले start करते है look से तो इस wireless headphones basically थोड़े से colors में आता है जैसे आप मैंने जो खरीदा है तो दिखने में अच्छा है दोस्तो and थोड़ा सा funky भी है तो different अगर कुछ looking चाहिए तो अच्छा रहेगा कि जादा color नहीं है थोड़ा-थोड़ा inserts दिया है तो looks good quality की बात करूँ तो these are not foldable दोस्तों but quality price के हिसाब से ठीक ठाक ही लगा जादा आप मतलब उसको twist करने का try करेंगे तूट सकता है but normal usage में मुझे जादा कुछ problem लगा नहीं strong ही लगा buttons की बात करें तो those are also good charging basically micro USB आता है तो that is something अगर type C होता तो better होता है but price को देखते हुए micro USB is okay buttons are also good इसमें actually जो basic main features है वो है कि इसमें FM का option है and FM की बात करूँ तो आपको wire लगाने का जरूद नहीं है wirelessly FM काम करता है micro SD card लगा के भी आप song सुन सकते है and wired भी सुन सकते गाना and wireless तो सुन नहीं सकते है तो बहुत सारे features है दोस्तों which is really मतलब जिसके लिए मैंने खरीदा था and overall I've been happy जो build quality है that is good FM की बात करें तो actually मेरे area में FM उतना अच्छा नहीं है तो signal पकड नहीं रहा था बड़ अगर आप थोड़ा सा अच्छा area में जाएंगे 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 signal normally FM का signal आता है तो फिर आप signal मतलब FMB wirelessly सुन सकते है which is really nice and wired and wireless का option है which is like अगर आपका बैटरी खतम हो जाता है तो फिर आप directly wire लगा के सुन सकते है अशने के wireless खतम हो गया तो आप कोई option नहीं है that's a really good thing sound quality really nice दोस्तों वो thumping bass जो हमको चाहिए रहता है that is there एक चीज है अगर आपना जो भी streaming service उसका तो इसमें equalizer में thump मतलब bass को बढ़ाते है तो that makes the experience और भी better by default थोड़ा सा thump होता है but अगर आप bass के fan है तो equalizer में जाके bass बढ़ाएंगे तो that'll be really good wire में भी अच्छा मतलब आता है जादा difference मुझे नहीं लगा wired and wireless में almost similar but yes कभी-कभी wired में जादा better आता है compared to wireless but थोड़ा सा मतलब settings change करने से wireless में भी अच्छा ही आता है sound clear है bass जादा है treble थोड़ा सा कम है क्योंकि bass को बढ़ाना चाते है तो treble कम हो जाता है but overall good sound quality एक चीज़ अगर आप जादा gaming करते है तो this is really nice for you क्योंकि गेम में आपको थोड़ा lag होने से आपको problem रहता है थोड़ा मतलब delay में आता है तो तो उस समय आप wired use कर सकते है and बाकी समय जब आप कोई song सुन रहे या movie देख रहे तो तो अब wirelessly देख सकते है तो आपके जब भी भी रहेगा मतलब delay नहीं चाहिए wired भी उस कर सकते है so two in one हो जाता है which is really nice and sound quality was good अभी हम बात करे range की क्योंकि ये Bluetooth the one of the reason क्यों इसका price कम है ये actually one of the main reason है कि इसमे Bluetooth 4.2 आता है दोस्तों instead of Bluetooth 5 ये एक चीज हो सकता है जिसके वज़े से हो सकता है आपका interest थोड़ा कम हो जाए मैं तो खरीदा था क्योंकि मुझे लग रहा था कि 4.2 आलसो विल डू दा जॉब and overall it has done the job एक चीज जो ब्लू टूटूथ 4.2 में मुझे लगा कि range उतना जादा नहीं है दोस्तों तो आप अपना laptop के सामने बैट के करेंगे या mobile के साथ connect करें मतलब songs सुनेंगे या movie देखेंगे तो problem नहीं आएगा बट अगर आप दूर जाते हैं थोड़ा भी जादा दूर जाते है तो फिर yes, you can feel that Bluetooth 5.0 में range जादा है compared to 4.2 that is one thing नार्मल केस में अगर मैं सामने ही बैटा हूँ डिवाइस के या walking कर रहा हूँ पॉकेट में रखके phone तो कोई भी problems नहीं आया तो range is okay-ish बट येस 5.0 में range जादा मिलता है overall अगर आप मुझे पूछे तो I have been happy with the product and price price around 800-900 के बीच मिल जाता है तो pricing के लिए exact pricing description में आपको मिल जाएगा तो price को देखते हो it's a really value for money product दोस्तों क्यूंकि आपको इतना सारा features भी मिलता है and overall a good sound quality also I have been happy with the product अगर आपको Bluetooth 5 ही चाहिए तो फिर एक और model है जो मैं देख रहा था थोड़ा सा जादा costly है features कम मिलेगा but Bluetooth 5.0 मिलेगा तो वो भी आप check out कर सकते है and अगर आपको same features चाहिए but Bluetooth 5.0 चाहिए तो फिर और एक model है उसका भी link description में देदूंगे that is really good but yes आपको थोड़ा से एक्स्ट्रा देना पड़ेगा तो आपके budget के साब से आप से आप देख सकते है इस budget में this is a really nice headphone and I would definitely recommend you अगर आपका budget जो description में exact pricing मिल जाएगा 700-900 के बीच जो भी pricing रहेगा it's really value for money you can definitely go for it I'm really happy with the product तो वीडियो अगर अच्छा लगा दोस्तों एक लाइक जरूर कर देना चाल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकान पर दबा दीजे मुझे इंस्ट्राग्राम पर फॉलो कीजिए at the rate rcmedia house आज के लिए इतने हैं था दोस्तों फिर से अगले वीडियो मिलेंगे तब दक के लिए bye bye and stay safe and अगर आप micro sd card उस करेंगे तो directly play होना शुरूर कर देगा तो उसके लिए internet भी जाए नहीं रहेगा तो that अगर आप कहीं जा रहे है जा internet नहीं है तो micro sd card भी उसका सकते है